हेलो नमस्कार आप सभी का श्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल यूर न्यू डारेक्शन पर जिहां आर आर भी एंटी पीसी और गुरूप डी को लेकर अब भ्यारतियों ने किया था महाशंग्राम और उसी महाशंग्राम के चलते आज 10 मार्च 2022 को सबसे बड़ी महाखु उस खबरी आ चुकी है जैसा कि मैंने आपको बताया था कि कमेटी ने अपनी रिपोर्ट पर जो फैसला है वो रेलवे को समिट कर दिया है अभी कुछ दिन पहले ही रेलवे मंत्री जो है उन्होंने इस पर मीटिंग की थी और उसी के चलते अंती फैसला लेते हुए रेलव हैं तो ऐसी लिटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें आप देख सकते हैं गवर्मेंट आफ इंडिया मिनिस्टी आफ रेलवे की तरफ से ये नोटिस आज की तारिक में आनि कि 10 मार्ज को जारी की गई है और ये जो नोटिस है आप देख सकत को एकदम अभी अभी यहां पर जारी किया गया है अब यहां पर आप देख सकते हैं किसमें क्या क्या चीजे महत्पूर्ण हैं जैसा कि 20 गुना यूनिट छात्रों को जो रिजल्ट है वो जारी करने की छात्रों की मांगती उस पर इस फ्रेशले को जारी कर दिया गया है य पर तीसरा जो पॉइंट है वो है गुरूप D में CBT 2 जो है जिसका एलान अभी सरकार ने किया था कि अब गुरूप D में CBT 2 कभी एक्जाम होगा लेकिन अब वो नहीं होगा इस पर भी छातों की बात को मान लिया गया है और चौता पॉइंट है कि एंटी PC का जो रिवाइज रिजल्ट है यानि कि 20 गुना जो रिजल्ट है वो अप्रैल के यानि अगले महिने के अप्रैल में प्रथम सब्ता में जारी कर दिया जाएगा वहीं पर अगला जो पॉइंट है वो है एंटी PC CBT 2 को मैं में यानि कि अप्रैल के तुरंट बार मैं में करवाया जाएगा ले टी टू तो होगा नहीं गुरूब डी में वन होगा वो जुलाई 2022 में हो जाएगा तो बड़ा बदलाओ और आरभी के तरफ से देखने को मिल रहा है छात्रों के हित में फैसला देखने को मिल रहा है